हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel way to right में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो DGT ने जो बदलाव किए हैं, अब की बार जो काउंसलिंग में बदलाव हुए हैं या फिर जो सीटें घटाई गई है, ठीक है, उस विषय पे हम चर्चा करेंगे। और जो फर्स्ट फेज काउंसलिंग है उसमें किसका एडमिशन हो पाएगा, इस विषय पे हम चर्चा करेंगे। ठीक है दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो आप वीडियो को लाइक कर दें। अगर हाँ cits के रिगार्डिंग आपका कोई भी डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। और अभी तक अगर आपने हमारा Telegram group ज्वाइन नहीं किया उसको भी ज्वाइन कर ले, वहाँ पर भी आपको अपडेट मिलती रहती है। तो अब अगर मैं बात करूँ कि जो DGT है उसने क्या-क्या चेंज किया है कि बार, तो सबसे पहले बात करूँ तो आपने जो न्यू सीट मैट्रिक्स देखी थी पहले, वो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, ये आपने देख, ये जो डाउनलोड करके आपने देखी होगी ये सीट मैट्रिक्स, इसमें जो कुछ nsti में ट्रेड बिल्कुल जीरो सीट दिखाई गई है कुछ ट्रेड की। ठीक है, और ये जब आप काउंसलिंग चॉइस कर रहे हो वहाँ पर नहीं दिखा रहा है। एक तो ये चेंज किया है, ठीक, और मैं बताऊंगा इसका क्या सॉल्यूशन है क्या नहीं और क्या आगे होगा उसके विषय में भी हम चर्चा करेंगे। ठीक है, और दूसरा मैं आपको यहाँ पर एक बहुत बड़ी अपडेट दिखाने वाला हूँ। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था। आप देख सकते हैं ये CITS counselling admission process and instruction of candidate, ये कब का है? जब आपका प्रोस्पेक्टस आया था, ये उस टाइम पे ये काउंसलिंग के बारे में अपडेट था। और इसमें क्या था आप देख सकते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा। इसमें फेजेज ऑफ काउंसलिंग आप देख सकते हैं। इसमें फेजेज ऑफ काउंसलिंग में क्या था, इसमें तीन काउंसलिंग होनी थी, first phase counselling, second phase counselling और थर्ड फेज काउंसलिंग, और चौथे नंबर पर स्पॉट एडमिशन। स्पॉट एडमिशन तब होता है जो सीटें बचती हैं उन पे स्पॉट एडमिशन हो जाता है। ठीक है, और दोस्तों यहाँ पर जो पहले वाले में था काउंसलिंग वाले में, इसमें, इसमें जैसे आप फर्स्ट फेज काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करते थे उसके तुरंत बाद आपको ट्रांसफ़र का ऑप्शन मिलता था और ट्रांसफ़र के बाद ही सेकंड फेज काउंसलिंग स्टार्ट होती थी। ठीक है, लेकिन अब मैं आपको दिखाता हूँ जो उन्होंने न्यू दिया है, न्यू में क्या अपडेट आया है अभी मैं आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं ये अभी न्यू आया है, कल आया, कल ये आया था। इसमें आप देख सकते हैं फेजेज ऑफ काउंसलिंग देख सकते हैं। यहाँ पर इन्होंने थ्री थ्री फ़ेज़ को कैसे डिसाइड किया है आप देख सकते हैं। नंबर एक पर क्या है, फर्स्ट फ़ेज़ ऑफ काउंसलिंग, और दूसरे पे second phase of counselling mop up round, और जो तीसरे नंबर पे इन्होंने दिया है वो है ट्रांसफ़र राउंड। यानी अब की बार क्या किया DGT ने कि पहले ये फर्स्ट फ़ेज़ काउंसलिंग के बाद तुरंत ट्रांसफ़र का ऑप्शन देते थे, लेकिन अब की बार इन्होंने फर्स्ट फ़ेज़ और सेकंड फ़ेज़ काउंसलिंग कराने के बाद आपको ट्रांसफ़र का ऑप्शन मिलेगा, तभी आप ट्रांसफ़र करा पाएंगे। ठीक है। और चौथे नंबर पर आप देख सकते हैं स्पॉट एडमिशन, ट्रांसफ़र के बाद जो भी सीटें बचेगी जिस भी इंस्टीट्यूट में, उसके बाद वहाँ पर आप स्पॉट राउंड में पार्टिसिपेट कर सकते हो। ठीक है। तो ये कुछ चेंजेस हुए हैं एडमिशन के बारे में। क्या आप देख रहे हो कि जब आप कॉलेज चॉइस के लिए जाते हो तो आपको कुछ एन nsti दिखाई नहीं दे रहे हैं, ठीक है, वो शो नहीं कर रहा है बिल्कुल भी। तो जहाँ तक उम्मीद है वे सेकंड फेज में, वे जो इंस्टीट्यूट है वे सेकंड फेज में आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि फर्स्ट फेज में किन किन का एडमिशन होगा, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं, आप जब अपनी रैंकिंग चेक करते हो तो आप देखते हो कि कुछ जगह आपको ये जो येलो कलर है ये दिखता होगा, आपकी पोजीशन शो करता होगा। ठीक है। इस येलो पोजीशन का क्या मतलब है? इस येलो पोजीशन का ये मतलब है कि आपका एडमिशन उस इंस्टीट्यूट में नहीं होगा। ठीक है, क्योंकि वहाँ पर जो सीट है, सीट से ज़्यादा आपकी पोजीशन दिखा रहा है। ठीक है, वहाँ पर ये येलो कलर आ जाता है और इस येलो कलर का मतलब है कि आपका एडमिशन उस इंस्टीट्यूट में नहीं होगा। अब मैं आपको दूसरा दिखाता हूँ। आप ये देख सकते हैं कुछ जगह आपको ऐसा ग्रीन कलर का दिख रहा होगा, इसका मतलब है कि आपका एडमिशन वहाँ पर हो जाएगा, जो वहाँ पर सीट है आपकी पोजीशन उन सीटों से कम है। ठीक है, तो इसका मतलब यह है कि उस nsti में आपके एडमिशन होने की संभावना है। ठीक है, तो अब बात करूँ कि जो काउंसलिंग है वो कब तक चलेगी, तो मैं आपको बता दूँ जो काउंसलिंग है वो 19 तारीख तक चलेगी। फर्स्ट फेज काउंसलिंग 19 तारीख तक चलेगी। ठीक है दोस्तों, तो आपको चीज़, इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि आप फर्स्ट फेज काउंसलिंग के बाद डायरेक्ट ट्रांसफ़र नहीं करा सकते। जो ट्रांसफ़र है वो फर्स्ट फेज और सेकंड फेज के बाद ही ट्रांसफ़र होगा। ये कुछ चेंज थे जो मैंने आपको बताए। और हाँ, आप अपनी रैंकिंग चेक करते रहे, ठीक है, कहाँ आपको मतलब ए, क्या पोजीशन आपकी दिखा रहा है और क्या संभावना है, इससे आपको पता लग जाएगा कि आपका एडमिशन फर्स्ट फेज काउंसलिंग में होगा या नहीं होगा। ठीक है, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दे, अगर आप इस चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे। और हाँ, अगर अब भी आपको कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, उसका मैं रिप्लाई दूंगा। तो इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद दोस्तों।